हेलो दोस्तों, मेरा नाम अनिल कुमार यादव और स्वागत है हमारे YouTube channel Anil pharmacy knowledge में, जिस पर आपको मेडिकल से जुड़ी जानकारी सरल भाषा में बताई जाती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि पैरालिसिस क्या है और पैरालिसिस होने के क्या कारण है और पैरालिसिस के क्या लक्षण हैं, और साथ में बात करेंगे दोस्तों कि पैरालिसिस होने से कैसे बचें। तो दोस्तों बने रहें वीडियो के अंत तक, मैं आप लोगों को अच्छे तरीके से समझाने वाला हूं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए हुए। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि पैरालिसिस या लकवा क्या है। तो दोस्तों पैरालिसिस या लकवा एक ऐसी बीमारी है जिसमें शरीर के किसी अंग में कमजोरी आ जाती है। पैरालिसिस एक अंग में भी हो सकता है दोस्तों और दो चार अंग में भी हो सकता है। जैसे पैरालिसिस चेहरे का भी हो सकता है जिसे फेशियल पैरालिसिस कहते हैं, और फिर पैरालिसिस हाथ का भी हो सकता है या किसी सिंगल पैर का भी हो सकता है जिसे मोनो पैरालिसिस कहते हैं दोस्तों। इसी तरह अगर किसी व्यक्ति का एक तरफ का चेहरा, हाथ, पांव पैरालिसिस हो जाए तो उसे हेमी पैरालिसिस कहते हैं। दूसरा है जिसमें सिर्फ पैरों की कमजोरी आती है उसे पैरा पैरालिसिस कहते हैं दोस्तों। इसी तरह अगर किसी व्यक्ति के दोनों हाथ, दोनों पैर को पैरालिसिस हो जाए तो उसे क्वाड्री पैरालिसिस कहते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि पैरालिसिस होने का कारण क्या है। तो दोस्तों पैरालिसिस तब होता है जब मस्तिष्क की नसों में रक्त की आपूर्ति नहीं हो पाती है, जिसके कारण वहां की नसें कमज़ोर हो जाती है। इस कारण से पैरालिसिस होता है दोस्तों। दूसरा कारण है दोस्तों कि अगर आपको मस्तिष्क में कहीं चोट लग गई हो और वहाँ की जो हमारी नसें हैं वह फट गई हो, इसके कारण भी आपके पैरालिसिस हो सकता है। तीसरा कारण है दोस्तों कि अगर आप किसी व्यक्ति को आईवी रूट से इंजेक्शन दे रहे हैं और आप अच्छे तरीके से आईवी रूट से नहीं दे पाए हैं, उसके वेंस में इंजरी हो गई है, तो इस कारण से भी आपके पैरालिसिस हो सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों कि पैरालिसिस होने पर क्या क्या लक्षण दिखाई देते हैं। तो दोस्तों लक्षण की बात करें तो सबसे पहले शरीर के किसी अंग में कमजोरी आ जाना, कभी कभी एकाएक कमजोरी आ जाना, यही उसका लक्षण है। दूसरा है लक्षण दोस्तों कि शरीर में झुनझुनाहट आ सकती है। तीसरा लक्षण है दोस्तों कि शरीर में जलन हो सकती है। और अब बात करते हैं दोस्तों कि पैरालिसिस अगर हो जाए तो उसका उपचार क्या करें। तो दोस्तों जिस व्यक्ति को पैरालिसिस हो गया है तो उसे दो से तीन घंटे तक बिस्तर पर एक ही स्थिति में नहीं रहने देना है। उसे एक घंटे में उसकी पोजीशन को चेंज करते रहना है। ठीक है दोस्तों, अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो बिस्तर के संपर्क में रहने वाली जो पेशेंट का त्वचा है उसमें छाले या फोड़े हो सकते हैं। और दोस्तों, जिस व्यक्ति को पैरालिसिस हो गया है तो उसे व्यायाम कराना ना भूले। उसे मतलब कि बोले तो तीन घंटे चार घंटे में इतने अंतराल में उसे व्यायाम कर कराते रहना चाहिए ताकि जो पेशेंट के जो शरीर हैं वो मतलब सिकुड़े ना, उसको मतलब ज़्यादा पैरालिसिस ना हो, इस कारण से उसे व्यायाम कराते रहना है। तो दोस्तों, आज की यही रही वीडियो। कैसी रही वीडियो? अगर अच्छी रही वीडियो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे इस वीडियो इस चैनल पर अगर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।